स्क्रीन के ऊपर आप एक क्वेश्चन देख सकते हैं। ये CA foundation दिसंबर 2022 का आरटीपी का एक क्वेश्चन है, जो कि मैं आपको एक case study based question solve कराने वाला हूँ लाइव। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहना। अगर आपको Case Study based question का सॉल्यूशन और अप्रोच देखना है कि कैसे एक Case Study based question को सॉल्व करते हैं, तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे, या तो यहाँ होगा या यहाँ होगा, आप देख लीजिएगा। तो चलिए हम अपने सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन का पढ़ने का पैटर्न समझिएगा, मैं कैसे क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ। दोस्तों सबसे पहले हम क्वेश्चन के सबसे निचले पार्ट को देखेंगे, जहाँ पे पूछ रहा है कि क्या एक्चुअली में क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक्चुअली में पूछ रहा है क्वेश्चन में कि explain whether it is a void और वॉइडेबल और अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। मतलब कि बताना है कि क्या ये एक वॉइड कॉन्ट्रैक्ट है, वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट है या वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है। तो सिंपली दोस्तों यहाँ से हमको 20% एक रिलेट मिल रहा है टॉपिक पे कि ये वैलिड, वॉइड और वॉइडेबल टॉपिक पे ये case study based question है। तो चलिए हम देखते हैं कि क्या है सिनेरियो में, क्वेश्चन में आखिर क्या कहा है। Mister Y is a devotee and want to donate an elephant. Devotee मतलब दोस्तों किसी भी एनपीओ में जो मेंबर्स होते हैं वो एज ए चैरिटेबल पर्पस के लिए या फिर कोई भी डोनेट करते हैं किसी भी एनपीओ में या नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में, उसको बोलते हैं डिवोटी। जिसने डोनेट किया एक elephant to temple as a core part of ritual worship. Ritual worship मतलब दोस्तों किसी चीज का हम पूजा करते हैं, उसके लिए हमने डोनेट किया। He contracted Mister X who wanted to sell his elephant और Mister X contract with Mister Y. Mister X ने कॉन्ट्रैक्ट किया एलिफेंट को बेचने के लिए और मिस्टर एक्स ने मिस्टर वाई के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है to sell his elephant for 20 lakh. 20 lakh रुपए में उसने अपने एलिफेंट को बेचने के लिए वो ऑफर किया है। Both were unaware that the elephant was dead. दोस्तों यहाँ पे आपको एक पॉइंट नोट करना होगा कि मिस्टर एक्स ने मिस्टर वाई के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है, ओके, सेल करने के लिए, मतलब कॉन्ट्रैक्ट हो गया है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। बोथ वर अनअवेयर, यहाँ पे आप नोट कीजिएगा एक वर्ड अनअवेयर बोल रहा है, यहाँ पे एक वर्ड आ रहा है अनअवेयर। अनअवेयर का मतलब दोस्तों दोनों को पता नहीं है कि जो एलिफेंट है वो मर चुका है अ डे बिफोर he agreement, मतलब जिस दिन अग्रीमेंट किया उससे उससे पहले ही जो एलिफेंट था वो मर गया, वो मर गया, वो जिंदा नहीं है। अब पूछ क्या रहा है, reference to the provision of Indian Contract Act, मतलब कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 का प्रोविजन को रिफर करें और बताएं कि क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है या वॉइडेबल है या वैलिड है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन है। हमने एक चीज़ को समझा सबसे नीचे पढ़ने के बाद कि ये पूछ रहा है कि क्या कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है, वॉइडेबल है या वैलिड है। हमने क्वेश्चन में देखा कि मिस्टर एक्स अपने एलिफेंट को डोनेट करना चाहता है एक टेम्पल को, जिसके लिए वो मिस्टर एक्स ने मिस्टर वाई के साथ कॉन्ट्रैक्ट में इंटर हुआ अपने एलिफेंट को बेचने के लिए 20 लाख में। और मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई दोनों को पता नहीं है कि ये जो एलिफेंट है वो नहीं रहा, वो अब नहीं है। तो दोस्तों आप यहाँ पे समझिए ये टॉपिक क्या बोल रहा है। आपने किसी चीज़ के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया, किसी चीज़ के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया, वो चीज़ क्या था, वो चीज़ है एलिफेंट। वो एलिफेंट ही नहीं रहा, तो कॉन्ट्रैक्ट दोस्तों क्या वैलिड होगा, ये क्वेश्चन है। <clears throat> क्या कॉन्ट्रैक्ट वॉइडेबल होगा, ये भी क्वेश्चन है। या क्या क्वेश्चन वॉइड हो जाएगा। तो दोस्तों हमने एक टॉपिक पढ़ा है इसमें कि जहाँ पे हम किसी भी तरह का कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, टॉपिक पे मैं पहले लिख देता हूँ, इम्पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस का केस है ये, जहाँ पे दोस्तों जिस चीज़ के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया गया था सब्जेक्ट मैटर वही नहीं रहा, वही डिस्ट्रॉयड हो गया। मतलब जिस चीज़ के लिए हमने कॉन्ट्रैक्ट किया वो सब्जेक्ट मैटर ही अब नहीं रहा। तो दोस्तों क्या कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा, इसका जवाब है नहीं। अब यहाँ पे टॉपिक निकल के आता है इम्पॉसिबिलिटी ऑफ परफॉर्मेंस। यहाँ पे दोस्तों दो केस आता है, let me tell you in detail. Impossibility of performance, इसमें दोस्तों दो केस आता है, एक exist at the time of contract और दूसरा सबसीक्वेंटली इम्पॉसिबिलिटी, जिसको दूसरा नाम दिया जाता है सुपरवेनिंग, सुपरवेनिंग इम्पॉसिबिलिटी। तो दोस्तों ये दो पॉइंट आता है इम्पॉसिबिलिटी के लिए। अब मान लीजिए मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया है और यहाँ पे अनअवेयर बोला था। दोस्तों जो टॉपिक आया है कि impossibility exist at the time of contract, यहाँ पे तीन केस निकल कर आता है। अगर दोनों पार्टी अनअवेयर है, या फिर दोनों पार्टी अवेयर है, या फिर सिर्फ प्रोमिसर को पता है, यानी जिसने ऑफर दिया प्रोमिसर को पता है कि परफॉर्मेंस इम्पॉसिबल है, तब देखिए इस केस में दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाता है, और इस केस में भी वॉइड हो जाता है, और इस केस में दोस्तों यहाँ पे भी वॉइड है, प्लस जो प्रोमिसर है ये जो है वो डैमेज क्लेम कर सकती है। I hope आपको समझ में आ रहा है। तो दोस्तों क्वेश्चन का बेस यही था कि दोनों अनअवेयर है, यानी कि क्वेश्चन इस पे था, टॉपिक ये है। तो यहाँ पे मैंने आपको कंक्लूजन दे दिया कि ये वॉइड होगा। अब कहेंगे कि हम इसको लिखे कैसे, तो चलिए हम अपने आंसर्स पे चलते हैं कि हमको कैसे लिखना है। अब देखिए दोस्तों, मैंने जो आपको बताया था पिछले वीडियो में, जहाँ पे लिखा था मैंने कि पहले आपको फैक्ट्स देना है, यानी कि हमें पहले क्वेश्चन का कीवर्ड देना है। तो कीवर्ड क्या क्या होगा, यहाँ पे देखिए, मिस्टर वाई जो कि एक डिवोटी है, वो चाहते हैं अपने एलिफेंट to donate its elephant for ritual worship, यानी कि पूजने के लिए। और मिस्टर एक्स ने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया मिस्टर वाई से, Mister X contracted to sell elephant.
To sell elephant <coughs> for rupees 20 lakh, ये अमाउंट है 20 लाख के लिए। और Mister X and Mister Y entered into contract. Okay, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। बट बोथ अनअवेयर, किस चीज के बारे में अनअवेयर है कि the elephant is died before the agreement. ये दोस्तों आपको फैक्ट्स में लिखना है। मैंने क्या लिखा, मिस्टर वाई जो कि एक डिवोटी है, हमको लिखना है थोड़ा डिटेल में, wanted to donate its elephant for worship, worship मतलब कि पूजने के लिए, इसीलिए मिस्टर एक्स ने कॉन्ट्रैक्ट किया मिस्टर वाई से to sell elephants for rupees 20 lakh. और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने नेक्स्ट पैराग्राफ में आपने लिखा है Mister X and Mister Y enter into contract but both unaware, यहाँ पे आपको हाईलाइट देना है ऐसे, both unaware the elephant is died before the enter into agreement. Agreement से पहले ही एलिफेंट मर चुका था। अब देखिए दोस्तों एनालिसिस में जाना है, हम जाएंगे रेफरेंस में, सॉरी। अब रेफरेंस में क्या लिखना है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, यहाँ पे सबसे पहले तो आपको टॉपिक पहले पता कर लेना है कि क्या टॉपिक है, उसका इंट्रोडक्शन डालना है। तो मान लीजिए आपको सेक्शन नहीं पता है कि क्या सेक्शन है, ऐसे तो इम्पॉसिबिलिटी का सेक्शन है। देखिए यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ according to section 56 of Indian Contract Act 1872। आपको पहले ये इंट्रो देना है, इसको इंट्रो कहते हैं, इंट्रोडक्शन कहते हैं इसको। अब आपको इस सेक्शन जो आपने दिया है इसको एक्सप्लेन कीजिए। तो यहाँ पे क्या कहता है, इम्पॉसिबिलिटी। आपको पूरा टॉपिक नहीं लिखना है, जिस टॉपिक पे बना हुआ है उसका सेक्शन डाल देना है और वो टॉपिक लिख देना है। Impossibility exist at the time of contract. अब देखिए दोस्तों यहाँ पे impossibility exist at the time of contract, जहाँ पे हमें तीनों पॉइंट लिखना है। एक, both unaware, unaware P, both aware और सी।
ओनली प्रोमिसर, जिसने परफॉर्मेंस का प्रॉमिस किया था, ओनली प्रोमिसर नोज। तो दोस्तों इसमें भी वॉइड हो जाएगा, इसमें भी वॉइड हो जाएगा और इसमें भी वॉइड होगा। प्लस आपको इस तरीके से लिखना है, आपको मैं गारंटी देता हूं कि आपका गलत नहीं होगा। वॉइड प्लस यहाँ पे आपको लिखना है डैमेज can be claimed. देखिए ये दोस्तों ये कंटेंट था रेफरेंस का। I hope आप समझ रहे होंगे कि किस तरीके से आपको लिखना है। मैंने वीडियो में भी बताया कि आपको चारों पॉइंट कैसे लिखना है और मैंने इस वीडियो में भी एक्सप्लेन किया कि आपको एक्चुअली में case study based question इस तरीके से लिखना है। तो अब हम चलते हैं एनालिसिस पे। अब देखिए आप एनालिसिस में क्या लिखना है, आपको हेडिंग डालना है चारों पॉइंट का। जैसे एनालिसिस मैंने लिखा, अब इसमें क्या लिखेंगे, यहाँ पे आप लिखेंगे as per the given provision on above for which such contract can be avoid. Avoid याद रखिएगा। On the other hand contract became void ab initio. I hope आपको एनालिसिस समझ में आ गया। मतलब हमें अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना है कि दिए गए प्रोविजन के हिसाब से कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो गया। अब आपको चौथे पॉइंट पे आना है जिसमें आपको बताना है कंक्लूजन। I hope दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ रहा है। अगर समझ में आ रहा है तो hit the like button and channel को सब्सक्राइब करना और जितने भी CA Foundation के दोस्त हैं उनको शेयर जरूर करना। आप कंक्लूजन पे कैसे करेंगे, तो मान लीजिए यहाँ पे कोई पॉइंट नहीं है तो यहाँ पे आपको सीधे लिखना है थस, ऐसे लिख सकते हैं या फिर लिख सकते हैं hence therefore the contract became void ab initio. तो दोस्तों ये तरीका था आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व करने का और Case Study बेस्ड सॉल्व करना, जिसको दूसरा नाम भी देते हैं सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में नीचे बताओ, और किसी भी तरह का कंटेंट आपको चाहिए और किसी तरह का आपको डाउट है तो नीचे बताओ, मैं उस पर वीडियो लेकर आऊँगा। आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आए। प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करो और भाई को सपोर्ट करो और अपने CA Foundation की कम्युनिटी को ग्रो करने में अपना योगदान दिखाओ। चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।